Welcome to Technical Education by Anand Maurya.
Hello friends, welcome to my YouTube channel. आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक engineering plastic से रिलेटेड है, जिसमें आज हम engineering plastic के बारे में जानेंगे, उनकी क्या प्रॉपर्टीज होती है, उन्हें क्यों यूज करते हैं, उनके क्या एडवांटेजेस हैं, वह किस तरीके से कमोडिटी plastic से बेस्ट होती हैं। आज का हमारा engineering plastic से रिलेटेड फर्स्ट लेक्चर है। एक्चुअली plastic engineering में हिंदी में कंटेंट की अवेलेबिलिटी कम है, इस वजह से बहुत सारे स्टूडेंट्स को इसे समझने में काफ़ी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। इस वजह से मैं आप सभी को plastic इंजीनियर से रिलेटेड कंटेंट प्रोवाइड करने की कोशिश करूंगा। आप सभी हमारे चैनल से जुड़े, साथ ही सब्सक्राइब करें ताकि plastic इंजीनियर से रिलेटेड वीडियोस आप सभी तक पहुंच सके। तो चलिए आज के टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। engineering plastic, जिसे तकनीकी plastic या हाई परफॉर्मेंस plastic के रूप में भी जाना जाता है, पारंपरिक plastic की तुलना में बेहतर मैकेनिकल, थर्मल, इलेक्ट्रिकल और केमिकल गुणों वाली सामग्री का एक वर्ग है। वे विशेष रूप से विभिन्न engineering applications की मांग की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए डिज़ाइन किए गए हैं। यहाँ engineering plastic के बारे में कुछ प्रमुख विवरण दिए गए हैं। एक गुण engineering plastic उच्च शक्ति, कठोरता, toughness, heat resistance, chemical resistance, dimensional stability, विद्युत इंसुलेशन और कम घर्षण गुणांक जैसे असाधारण गुणों का प्रदर्शन करते हैं। ये गुण उन्हें औद्योगिक अनुप्रयोगों की एक विस्तृत श्रृंखला के लिए उपयुक्त बनाते हैं। दो टाइप्स, कई प्रकार के engineering plastic उपलब्ध हैं, जिनमें से प्रत्येक के अपने विशिष्ट गुण हैं। कुछ सामान्य प्रकारों में शामिल हैं। ए पॉलियामाइड नायलॉन उत्कृष्ट शक्ति, टफनेस और वियर रेजिस्टेंस प्रदान करता है। यह आमतौर पर ऑटोमोटिव, इलेक्ट्रिकल और उपभोक्ता वस्तुओं के अनुप्रयोगों में उपयोग किया जाता है। बी पॉलीकार्बोनेट पीसी इसकी उच्च प्रभाव शक्ति, ऑप्टिकल क्लेरिटी और गर्मी प्रतिरोध लिए जाना जाता है। इसका उपयोग सुरक्षा चश्मे, मोटर वाहन घटकों और इलेक्ट्रिकल इनक्लोजर जैसे अनुप्रयोगों में किया जाता है। सी पॉलीक्सिमिथिलीन पीओएन या एसीटल उत्कृष्ट डायमेंशनल स्टेबिलिटी, कम घर्षण और रसायनों के प्रतिरोध को प्रदर्शित करता है। यह व्यापक रूप से गियर, बियरिंग और ऑटोमोटिव घटकों में उपयोग किया जाता है। डी पॉलीइथाइलीन टेरेफ्थेलेट पीईटी उच्च शक्ति, पारदर्शिता और रसायनों के लिए प्रतिरोध प्रदान करता है। यह आमतौर पर पेय की बोतलों, पैकेजिंग और कपड़ा फाइबर में प्रयोग किया जाता है। ई पॉलीफेनिलीन सल्फाइड पीपीएस एक सीलेंट हीट रेजिस्टेंट रासायनिक प्रतिरोध और डायमेंशनल स्टेबिलिटी प्रदान करता है। यह मोटर वाहन, विद्युत और रासायनिक उद्योगों में उपयोग किया जाता है।
एफ पॉलीटेट्राफ्लोरोएथिलीन पीटीएफई अपने कम घर्षण, नॉनस्टिक गुणों और रासायनिक प्रतिरोध के लिए जाना जाता है। इसका उपयोग सील, गास्केट और बियरिंग जैसे अनुप्रयोगों में किया जाता है। तीन अनुप्रयोग engineering plastic विभिन्न उद्योगों और अनुप्रयोगों में व्यापक उपयोग पाते हैं, जिनमें निम्न शामिल हैं। एक Automotive engine components, interior trims, electrical connector और लाइटिंग सिस्टम। बी इलेक्ट्रिकल और electronics connectors, switch insulator, circuit board और हाउसिंग। सी उपभोक्ता सामान, उपकरण घटक कंपोनेंट्स, फर्नीचर, खेल उपकरण और खिलौने। डी औद्योगिक उपकरण, गियर्स, बियरिंग, रोलर्स, वाल्व और पंप घटक। ई एरोस्पेस, विमान के अंदरूनी भाग, कंपोनेंट्स और विद्युत कनेक्टर। एफ चिकित्सा, सर्जिकल उपकरण, प्रत्यारोपण योग्य उपकरण और दवा वितरण प्रणाली डिलीवरी सिस्टम। चार Processing, injection molding, extrusion, blow molding, thermoforming और मशीनिंग जैसे विभिन्न तरीकों का उपयोग करके engineering plastic को संसाधित किया जा सकता है। प्रत्येक प्रसंस्करण विधि के अपने फायदे हैं और आवेदन की विशिष्ट आवश्यकताओं के आधार पर इसका चयन किया जाता है। पांच लागत engineering plastic में आमतौर पर उनके बेहतर गुणों और विशेष निर्माण प्रक्रियाओं के कारण मानक plastic की तुलना में अधिक लागत होती है। हालांकि उनके प्रदर्शन और स्थायित्व अक्सर मांग वाले अनुप्रयोगों में उच्च लागत को उचित ठहराते हैं। इस तरीके से आज के लेक्चर में हमने engineering plastic की properties, type, processing and applications के बारे में शार्ट ने समझा। आगे आने वाले वीडियोस में हम डिटेल में हर एक इंडिविजुअल engineering plastic के बारे में डिस्कस करेंगे। आप सब अगर हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें ताकि engineering plastic से रिलेटेड वीडियोस आप सभी तक पहुंच पाए। धन्यवाद।